पंजाब में बियर्ड के अडिमिशन का प्रोसीजर औरडी शुरू हो चुका है उसका फर्स्ट स्टेप था मेंडेटरी परफॉर्मा जो डिफरेंट कॉलेजिस ऑफ एजुकेशन है पंजाब में सिचुईटर्ड उन्होंने पंजाबी उनिविस्टी पत्याला को सम्मिट कर अब यह टोटल कॉलेजिस में अडिमिशन का नेक्स्ट सेकेंड स्टेप जो की कैंडिडेट्स की रिजिस्टेशन होनी है वो शुरू हो चुका है यह पोर्टल खुल गया है पंजाबी उनिविस्टी पत्याला ने आज 10 सक्तंबर को इसे उपन किया है तो इसमें इंपॉर आप देख सकते हो कौन कौन सी है इंपॉर्टन डेट्स कैंडिडेट की रिजिस्टेशन जो आज से शुरू है 10 सक्तंबर से ऑनलाइन यहां भी मैं प्रोसीजर बताता हूं कैसे आपने रिजिस्टेशन करनी है अच्छा सेकेंड है के लास्ट डेट फॉर पेमेंट आफ का तंबर तक लास्ट डेट फॉर समीशन ओफ रिजिस्ट्रेशन फॉर्म फोर्थ अक्तुबर तक किसके साथ आपके फोटो अपडेट होगी सिगनेचर अपलोड होंगे क्वालिफिकेशन मार्क्स कॉलेज सब्जेक्ट ऑप्शन जो आपके कंबिनेशन होंगे मेजर सब्ज वो यहां फिल हो जाएंगे देन कांसलिंग किस डेट को है फर्स्ट ऑनलाइन कांसलिंग है 17 अक्तूबर को जहां आपको कॉलेजिस की अलाट्मेंट की जाएगी कहां आपकी अड्मिशन हो गई है अड्मिशन होने के बाद आपको तीन दिन का वक्त दिया जाता है जो डॉकुमेंट्स आपने आगे बताता हूँ जो प्रॉब्लम दे सकते हैं सर्टिफिकेट आपको अभी त्यार रखने होंगे वह वहां इवैल्यूइट हो जाते हैं फिर आपकी फीस वो स्कॉलेज में समिट डिपॉजिट हो जाती है तो आपकी अड्मिशन हो गई है य ये डेट क्या कौन सी है बीस अक्तूबर तक ये आपने करना है हां ये बात याद रखनी है कि ये नोट लिखा है कि ड्यूट कॉविड नाइटीन डेट से चेंज हो सकती हैं कोई सिचुएशन होती है नॉर्मली एक्स्टैंड हो जाती है पर आपको इससे टच रहना लेटेस्ट इंफोरमेशन एंड अपडेट्स आप इस चैनल से भी जुड़े रह सकते हो मैं सारे अपडेट्स सारी प्रॉग्रम सारे चैलेजिज आपको जो आपकी तंगियां है आपसे गलतियां हो सकती है वो सारी बताऊंगा आप ये वेबसाइट भी सीधी देख सकते ह ये आपकी खुद की मरजी है नेक्स्ट है कि जब आपकी एड्मीशन हो चुकी है अपने फीस जमा करवा दी है तो हो सकता है कि आपको वो कॉलेज दूर लग रहा है जहां आप उस कॉलेज के किसी आसपेक्ट से सैटिस्पाइब नहीं हो आपके पास और कॉलेज की उस शिफ्टिंग के लिए ओपन होगी ऑनलाइन 22 अक्तूबर को ओके तो वो उसकी क्लोजिंग कब होगी 25 अक्तूबर को ये सारी प्रोसीजर है फर्स्ट काउंसलिंग की इसके बाद सेकंड काउंसलिंग प्रोसीजर भी चलेगा ये देख सकते हो लेकिन अभी इसकी जानक है कि सपाई उस कोलेज से नहीं होगे और आपके लिए अभी जानना क्या जरूरी है और इजिस्ट्रेशन अपने रिजिस्ट्रेशन के लिए यहान ट्लिक करना है आपको स्टेप्स मिल जाएंगे फर्स्ट स्टेप आप सेर्फ हम सिरफ फर्स्ट सेप देखेंगे बाक् disciples क कैसे होनी है, उसमें कौन सी बातों का ध्यान रखना है, अभी मैं आपको बताता हूँ. अच्छा, फर्स्ट स्टेप में आपने information को click कर दिया, new registration को click कर दिया, वो click करने के बार आप next, आपके लिए वो registration information सारी page खुल जाएगा. वहाँ आगी हम देखते हैं, तो candidate को अपने personal detail, name, father's name, date of birth, gender, ये सारी fill करनी होगी, इन addition to choose, पंजाब, हाँ, आपने quota select करना है, कि आपके पास residence, domicile, पंजाब का है, तो आप 85% का quota select करोगे, अगर नहीं है, तो 15% का quota, अगर आप बाहर नौन पंजाब की हो, आपके पास domicile certificate चाहिए, मैं आगे या के भी बताता हूँ, अच्छा, rural, urban, इसकी थोड़ी problem होती है, कि residence, ये अलग मीनिंग है, इसका, इसकी reservation होती है, अलग जाके बताता हूँ, हर बार बच्चे कम से कम 10% इनके कारण तंग होते हैं, कैफे से आप जब fill करवाते हो, तो उनको information सही नहीं होती, आप लालच करके option टिक कर देते हो, लेकिन बाद में आपका खर्चा कम से कम 57,000 यूनिवस्टी के चक्कर लगाने पड़ते हैं, कॉलच के चक्कर लगाने पड़ते हैं, डीन को मिलना पड़ता है, कॉडिनेटर को कई बार मिलना पड़ता है, वहाँ फोन फिर रश बहुत होता है, इसलिए अभी precaution से चलें, कि इनके meaning में अभी बताता हूँ, कि ये किनोने टिक करना है, ये किनोने टिक करना है, अच्छा, reservation category ये वैसे आपको clear है, तो आपने code fill कर देना है, अगर आपनी image change करनी है, आपकी image upload होनी है, वो हो सकती है, वो option दी गई है, अब हम देखते हैं कि registration आपकी होनी कैसे है, ये क्लिक कर दिया, proceed to registration, ये open हो गया, आपका registration का first page, जहां आपने information fill करनी शुरू कर देनी है, इस वीडियो देखने का आपको एक लाब ये हो सकता है, कि आप पहले से वो information अपने पास collect करके रख सकते हैं, एक बार में ही सारा form ता जो fill हो जाए, ठीक है, candidate name क्या ख्याल रखना है, आपका 10th और जो qualifying आपके degree है, जो graduation, जहां post graduation होगी, उसके spelling match करने होने चाहिए, करते होने चाहिए, ऐसे ही father's name, 10th certificate में, जो है जहां आपकी qualifying degree में, graduation में, जो है, वो अच्छे तरह से देख के fill करने हैं, mother's name, same, date of birth, ठीक है, उसकी कोई problem नहीं है, आपको पता है, gender, male, female और others, other कौन था, third gender भी होते हैं, उनको भी rights मिल चुकी हैं, आप यह जब करोगे जेंडर स्कूल सुसाइटी एक paper पढ़ोगे, उसमें सारा, चलो, यह भी बातें बताने वाले नहीं हैं, जब आप पढ़ोगे, यह आप अगर इस चैनल से अब जुड़ते हैं, तो आपका साथ सिर्फ एक समिस्टर के लिए नहीं, एक साल के लिए नहीं, दो साल के नहीं, आप B.A.D. के बाद भी M.Ed. तक, PhD. तक, कहीं तक भी मेरे से कोई भी guidance ले सकते हो, अच्छा, जेंडर फिल हो गया, यह जरूरी है, Are you resident of Punjab? क्यों पूछा गया है, अगर आपके पास पंजाब का domicile है, जब बनवा सकते हो within time, तो आपने 80% कोटे को फिल करना है, यहां क्या option आगी, सौरी, यह ऐसी करना पड़ेगा, हाँ, ओके, yes or no, अगर आप पंजाब को yes करते हो, yes, तो आप सिर्फ 85% जो seats हैं, उनके लिए हो, वैसे seats ज्यादा है, candidate कम होते हैं, 15% कोटा भी फिल नहीं होता, बाद में वो भी convert हो जाता है, कोई गबराने की बाद नहीं है, पर आप अपनी information accurate फिल कीजिए, otherwise, खर्चा, चकर, युनिवस्टी के बड़े ही नहीं, okay? नेक्स्ट ज्यादा important है, जो बच्चे गलती करते हैं, लालच करके, ये red करके लिखा हुआ है, area of residence, ठीक है, area of residence, ये किनके लिए है, applicable only for Malwa Central College of Education, for women, लुध्याना में है जो, जो students candidate यहाँ admission लेना चाहते हैं, ये सिर्फ वो information फिल करें, क्योंकि वहाँ पर reservation already है, सिर्फ एक college ये है, added college है, government added college है, इसमें relatively fees भी कम होगी, और यहाँ reservation है, उस reservation को अगर आप लेना चाहते हैं, अगर आप यहाँ admission लेना चाहते नहीं हो, तो आप के लिए ये column important नहीं है, ये, otherwise आप नहीं, फिल करोगे, next है, have you passed, this is very important, very important, have you passed 10th or 10 plus 2 examination from schools situated in rural areas of Punjab, students क्यों, इनको candidate click कर देते हैं, इसके याद रखना है, five marks मिलते हैं, merit में अप चले जाते हो, अगर आप rural area से हो, सिर्फ rural area के लिख देना, कि आपने, क्या rural area में situated, school में 10th, जान 10 plus 2, ठीक है, and है वैसी लिखा, आपने pass की है, exam वहाँ हुआ है, तो आप ऐसे ही click कर देते हो, लेकिन बाद में इतना पच्चताते हो, कारण, कि आपको अपने उस school से, okay, उसके principle से, plus district education officer से, आपको signature करणवाने पढ़ते हैं, certified करवाना पढ़ता है, वो certificate आपका BIT counseling में लगना है, अगर आप वो produce उस वक्त कर पाते हो, तो आपको ये five marks में लेंगे, otherwise आपको शायद counseling से ही निकाल दिया जाए, उस वक्त के लिए, मतलब disturbance आपकी पकी है, होता क्या है, कि आपने rural फिल कर दिया, five marks मिल गए, merit में आगे आगे, merit में आगे आने से क्या हुआ, कि आप जिस college में नजदीक आपके पढ़ता था, आप आपको वहाँ admission मिल गई, अब admission लेने गए, तो उस college ने आपका certificate सबसे पहले चेक करना है, दिखा होगए DO के sign है, उस college school के principal के signature है, तो वो signature आप तो कहते हैं, वो तो हो नहीं पाएंगे, अब बनवालो, अगर बनवातने जाते हो, तो DO mostly कई बार वो area में नहीं पढ़ता हो, तो रूरल ने consider किया जाता होता, तो DO sign नहीं करता, तो आपका procedure ये भी गया, और आपकी merit जो थी, आप first counseling जे लगड़ बाहर हो जाते हो, तो प्लीज अगर आप ये certificate पहले बनवालो, जहाँ DO से अपने school से information ले लो, कि मेरा school क्या rural area में आता है, जहां मैंने 10th और class 2 का exam दिया है, ये very important है, next है category, इसमें कोई problem नहीं है, हाँ, एक है कि आपके पास वो certificate चाहिए, जिस category का आपने benefit लेना है, अगर आपके पास वो नहीं है, for example, backward class का OBC का है, नहीं है, तो भी same problem जो पिछवी problem बताई है, वैसे ही problem आईगी, उस college ने document verify करने है, आप वहाँ तंग होगे, आप time, money, energy, तीनो, तीन गुना लगेंगे, ओके, next is, अच्छा, अगर ये तो आपका, वो हो गया, कि code जो है, जो भी आपने रखना है, code, please, please कहीं note करके रखिए, colleges of education, जहां जिस college में आप admission लेना चाहते हो, जहां residents के आपके करीब, जो college है, वहाँ help desk बनता है, उन teacher educator को बहुत full knowledge होती है, क्योंकि साथ साथ में university उनको update करती है, अगर आप कैफे वाले के पास जाते हो, मैंने यह कहता कि कैफे वाले के पास ना जाओ, लेकिन information आप update करके लेके जाओ, कैफे वाले ने 50, 100, जितने भी पैसे लेते हैं, मैं उनका भी खराब नहीं करना चाहता, तो उनके पास अगर यह information नहीं हाँ, यह video देखके आप, video से वो देख सकते हैं, कैसे, आप comment box में अपनी problem लिख सकते हो, और साथ साथ में हमें आपको update करता रहूँगा, ता जो आपको यह problem ना आए, कोई भी, ओके, यह तो थी, candidate की registration जो आपने करनी है, उसकी initial basic आपको problem ना आए, second information जो आपको ज़रूर चाहिए, वो है information about B.Ed. colleges, आप जिस area में रहते हो, जहां आप जिस area, जिस college को prefer कर रहे हो, उस college की आपने information लेनी है, वैसे आगे जाके जब form फिल करोगे, आपको 10-10 college भी fill करने preference में हो सकते हैं, अगर पहले में नहीं मिलती, तो second कौन सा, वहाँ guidance की ज़रूरत होगी, तब आपको guide कर दूँगा, अब आप यहां पर क्या देख लो के, for example, आप अमरिच सर के हो, आप अमरिच सर में admission जहां लेना चाहते हो, okay, कोई बार हो सकता है, आप दूर भी, जहां भी आप लेना चाहते हो, उस college के, अमरिच सर के यह college आ गए, district के, वो college जिसका नाम आप, जिसने प्रैफर किया है, एक college नहीं, आपको ज्यादा college पहले देखने होंगे, क्योंकि हो सकता है, कि आपने college प्रैफर कर लिया है, लेकिन उसमें जो आपका major pedagogical subject, teaching subject बनता है, जिसके लिए teacher बनने के लिए, आपने eligible होना है, B.Ed करनी है, वो subject वुस college मे है जा नहीं, ये देखने के लिए, आप पहले अपने college को देखोगे, college को देखने के बाद आप देखोगे, अगर आप commerce के लिए eligible हो, हाँ, commerce यहाँ है, टिक कर लो, आपका कोई भी है, अब इस list में university ने सारी information दी है, comment box में एक madam ने पूछा भी था के, आप यहाँ से भी द अच्छा, commerce यहाँ है, ठीक है, कई बार और combination आपका होता है, for example, life science है, सभी colleges में नहीं होगा, music है, सभी colleges में नहीं होगा, आप अपने college plus combination की information पहले से यहाँ से ले ले, आपको कोई problem आती है, तो आप मेरे को comment box पे लिख सकते हो, अच्छा, total number of seeds की information है, nature of college, वो co-ed है या girls है, boys college में रिखलबे नहीं है, कोई भी, girls या co-ed ही है, यह आपको, आप भी खुद ही evaluate करना होगा, कि कौन से 5-7 college है, जिन में को मैं prefer करती हूँ, उन preference में से, क्या मेरा combination, subject का उसमें है, और plus क्या, अगर आप लड़के हो, वो girls college है, यह भी, यह तीन information आपको अभी से final कर लेनी चाहिए, अच्छा, इसके इलाबा website पर Punjabi University ने, आपको अगर कोई problem आती है, problem दो तरह की हो सकती है, एक तो आपको form upload करने में कोई आ सकती है, आपके fees deposit नहीं हो, एक technical queries हैं आपकी, वो नहीं पता चलती, तो आपको यह number दिया गया है, आप note कर सकते हो, 10- General queries हैं कोई, उसके लिए 10-4 बजे तक का time है, number यह बले दिये गये हैं, इसके इलाबा fees कितनी हैं, आपकी general category की fees है, 2400, okay, SC, ST, person with disability, PWD, इनकी fees है, half, 1200, next है, आप website खुद सर्च कर सकते हो, website दी गई है, अचा यह instruction very important है, इसको university ने दिया है, kindly इसको focus कीजिए, in order to avoid last minute rush, क्या होता है, कि आज first date है, आप कहते हो, कल परसो दिन निकाल देते हूँ, mostly क्या होता है, ध्यान से देखना, बिली का बिल भी देना हो, कोई भी काम करना हो यह पहली डेट है, पहली डेट है, बहुत कम लोग apply करते हैं, last date पर यह कर देख लो, normal probability कर देखो, last में यह rush इतना ज्यादा हो जाता है, rush ज्यादा होने के कारण website का uploading का ऐसी problem आती है, तो उससे बचने के लिए, candidates are advised to apply early enough, जितने जल्दी हो सकी, अगर आप अब करते हो तो आपका मैं कहता हूँ कि time, money, energy, तीनों बचेंगे, the university will not responsible for any network related problem at a later stage, फिर चिंता इतनी neurons हमारे दिमाग में होते हैं, जो dead हो जाते हैं, जब आप ज्यादा चिंता करते हो, यह जब ब्याद में पढ़ोगे तब पढ़ाएंगे, अच्छा, यह हो चुका है, तो इसको प्लीज आप अवाइड कीजिए, as available as possible, कल से ही आप अपनी admission का procedure शुरू कर दीजिए, अच्छा, एक खुशी की बात हो, डिस्कस करना भूल गए, कि आपका entrance test नहीं होगा, admission criteria for admission में यह लिखा है, कि आपकी admission होगी, on the basis of, यह देख सकते हो, relatively merit of the candidates, subject to availability of seats, उस college में कितनी seats available है, आपका combination, subject combination उस college में available है, और आप reservation policy के अनुसार, वहाँ fit बैठते हो, यह हो गया कि आपकी, जो graduation या post graduation के marks, के base पर जो, जिसके base पर आपकी eligibility बनती है, उसकी merit बनेगी, अच्छा, अगर merit में आपको किसी के साथ rank बराबर हो जाता है, तो जिसकी age ज्यादा होगी, for example, एक के 70 आए, दूसरे के भी 70 आगए न, तो इसकी age ज्यादा है, तो इसको merit में उपर रखा जाएगा, candidate with higher percentage marks, आपके in metric exam, क्या बाद है, तो यह थी admission की initial information, जो आज है, कल मैं और information update करता हूँ, आपका कोई भी question ओ, comment box में information डालिए, मैं study करके, मेरे पास क्योंकि relevant sources है, कोई आपको उतर इस से website से नहीं मिलता, prospect से नहीं मिलता, आप पूछ सकते हैं, आप channel से लगातार जुड़के रहिए, कैफे वाले किसे उसके पास जाईए, जिसके पास information updated है, otherwise इस वीडियो को देखे, जान अजदीक के college में, B.Ed college में जाके अपना form feel कीजिए, thank you.